Hello everyone, welcome back to preet ka kitchen. तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ rabdi kheer की रेसिपी। और ये इतनी ज़्यादा मुंह में घुलने वाली, इतनी ज़्यादा बढ़िया खीर है कि आप लोग एक बार इस रेसिपी को ट्राई करोगे तो बार बार बना के खाओगे। तो इसके लिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने चावल लिए हैं और ये मैंने छोटे वाले चावल लिए हैं जो डेली यूज़ में हम यूज़ करते हैं वो वाले। और अच्छे से हम इसको वॉश कर लेंगे दो तीन पानी से, क्योंकि पानी में बहुत, चावल में बहुत ज़्यादा गंदा होता है। तो अच्छे से हम इसको साफ़ कर लेंगे। और साफ़ करने के बाद में हम लेंगे एक मिक्सिंग जार और उसमें हम ये चावल डाल लेंगे। और इस चावलों को हमें एक बार या दो बार ही बस चलाना है, हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है, बस हमें इसका ऐसे कचरा कचरा सा जो है वो कर लेना है। इस टाइप का हमें ये चावल जो है वो मिक्सर में पीस लेना है। फिर चढ़ाएंगे कढ़ाई, पैन, जो भी आप चढ़ाना चाहो वो चढ़ा देंगे। और उसमें ऐड करेंगे हम खूब सारा घी। यहाँ पे मैंने आधा कटोरी का चावल का खीर बनाया है, तो मैं यहाँ पे दो से ढाई चम्मच जो है वो मैंने तो घी लिया है। घी से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और फिर ये जो हमने चावल का थोड़ा सा क्रश किया था वो चावल डाल के हम इस घी के साथ अच्छे से जो है वो इसको सेक लेंगे। चावलों को अच्छी तरीके से हमें घी के साथ सारे चावलों को जो है वो सेक लेना है एक दो सेकंड के लिए। और जब हमारे चावल सिक जाएंगे तो उसके बाद में हमें इसमें दूध ऐड करना है। और दूध मैंने फुल क्रीम वाला, मलाई वाला दूध इसमें लिया है। और यहाँ पे मैंने दो से ढाई गिलास जो है वो करीब दूध का मैंने इसमें ऐड किया है। तो दूध हमें इस चावल को पकाएंगे तब तक, इसलिए दूध हमको थोड़ा ज़्यादा ही लेना है। और ये rabdi wali kheer बना रहे हैं तो वैसे भी, और दूध अगर आपके पास आप मलाई वाला नहीं लेना चाहो तो आप इसमें थोड़ा सा कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हो, मिल्क पाउडर भी डाल सकते हो, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। बट मेरे पास यहाँ पे फुल क्रीम वाला दूध था तो मैंने वही ले लिया है। और अब हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे, अच्छे से पकाते रहेंगे। जब तक हमारी खीर जो है वो चावल अच्छे से ना पक जाए तब तक हमें इसको अच्छे से पकाते रहना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा थोड़ा बहुत जो है वो पक चुका है, थोड़ा बहुत दूध जो है वो कम हो चुका है। और कंटिन्यू हमको इसको चलाते रहना है, पकाते रहना है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल से हमारी खीर जो है वो एकदम से चावल जो है पक चुके हैं हमारे।
अब इसके बाद में हम इसमें डालेंगे चीनी। और आप लोग देख रहे हो बिल्कुल गाढ़ा टेक्सचर आ गया है, बिल्कुल रबड़ी टाइप हो गया है। तो अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो चीनी ऐड करने से हमारा जो खीर है वो वापस थोड़ा लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। थोड़ा सा साथ ही में मैंने इसमें इलायची पाउडर ऐड कर दिया, आप चाहो तो स्किप कर सकते हो, बट मैंने इसमें कर दिया क्योंकि मुझे काफ़ी टेस्टी लगता है इलायची पाउडर। और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तो हमारी खीर जो है वापस से थोड़ी पतली हो जाएगी। तो हमें चीनी को मेल्ट करना है और खीर को वापस हमें गाढ़ा करना है। तो देख रहे हो कितनी ज़्यादा मतलब दिखने में इतनी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, सोचो खाने में कितनी ज़्यादा बढ़िया होगी ये खीर। सीरियसली मतलब नॉर्मल खीर से तो इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो खीर हमारी यहाँ पे बन के हो चुकी है रेडी। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। आपको पसंद है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल दिया था, साथ ही में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नारियल का बुरादा भी ऐड कर दिया था और अच्छे से कर लिया इसको मिक्स। और ये हमारी खीर बनके हो चुकी है रेडी। तो अब बारी आती है इसको सर्व करने की। तो यहाँ पे मैंने ये डाल ली है और ऊपर से मैं इसमें खूब सारा ड्राई फ्रूट डाल दूँगी। खीर और ड्राई फ्रूट ना हो तो ये तो बिल्कुल भी गलत होगा, खीर में तो ड्राई फ्रूट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ पे हमारी खीर बनके हो चुकी है रेडी और ड्राई फ्रूट भी मैंने इसमें डाल दिया है। मैंने इसमें बादाम, पिस्ता और काजू तीनों को मैंने थोड़ा मतलब मतलब अच्छे से काट लिया था और उसके बाद में मैंने इसके ऊपर से डाल दिया। तो फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हो बहुत ज़्यादा दिखने में इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही है, तो खाने में तो कितनी ज़्यादा अच्छी होगी। तो ये खीर मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी थी। अगर आपको भी ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन ज़रूर से दबा दीजिएगा ताकि कोई भी न्यू रेसिपी आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो एंजॉय करिए ये बढ़िया सी खीर और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching. Har Har Mahadev.